अब सहायक बहियों के ही अंतर्गत अगर हम मुख्य जनरल पर एक नज़र डालें तो हमने देखा कि मुख्य जनरल भी एक सहायक बही है। मुख्य जनरल के अंतर्गत वास्तव में उन सभी व्यापारियों का लेखांकन किया जाता है जो किसी भी प्रकार का कार्य करते हो, क्योंकि सभी व्यापारी जो है वो कभी नगद, कभी उधार या कभी केवल नगद व्यापार करते हैं, लेकिन सभी को मुख्य जनरल की आवश्यकता महसूस होती है। तो इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि जो मुख्य जनरल में जो मुख्य रूप से जो प्रविष्टियाँ की जाती है वो कौन-कौन सी होती हैं। तो एक तो इसमें हम प्रारंभिक प्रविष्टियाँ यानी कि ओपनिंग एंट्रीज करते हैं, जो गत वर्ष के जो बैलेंसेस होते हैं उनको हम इसमें ट्रांसफ़र करके हम इसकी एंट्री करते हैं। उसके बाद हम समायोजन से संबंधित यानी एडजस्टमेंट से संबंधित जो एंट्रियाँ होती है, कई बार बहुत सी चीज़ें लिखने से छूट जाती हैं तो बाद में हम उनको जोड़कर या प्री पेमेंट अगर है तो घटाकर, इस तरह से जो समायोजन से संबंधित हम जो एंट्री करते हैं उनके लिए हम अलग से कोई खाता नहीं खोलते हैं, तो उनको हम समायोजन प्रविष्टि के अंतर्गत लिखते हैं और इन सभी प्रविष्टियों को हम मुख्य जनरल में लिख देते हैं। तीसरा हम इसमें देखते हैं कि भूल संबंधी जो प्रविष्टियाँ होती हैं जिनको हम कहते हैं रेस्टिफिकेशन ऑफ एरर्स। कई बार हम भूल से जब हम जनरल एंट्री करते हैं तो आप देखते होंगे कि कुछ त्रुटियां हो जाती हैं। जिस अकाउंट को हमको डेबिट करना होता है उसको हम गलती से क्रेडिट कर देते हैं, तो इस तरह से जो खाता बही होती है, खतौनी जो होती है पूरी की पूरी प्रभावित हो जाती है। तो भूल चूक संबंधी इस तरह से जो प्रविष्टियाँ हो जाती है उनको सुधारने के लिए फिर हम जो एंट्री करते हैं, अशुद्धियों को सुधारने के लिए जो एंट्रीज हम करते हैं उसको भी हम मुख्य जनरल में लिखते हैं। साथ ही यहाँ पर हम देखते हैं कि हस्तांतरण, ट्रांसफ़र, किसी एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में ट्रांसफ़र की जो एंट्री होती है वो हम मुख्य जनरल के अंतर्गत करते हैं। आ, साथ में अंतिम प्रविष्टियाँ, क्लोजिंग एंट्रीज जो होती हैं, क्लोजिंग जो बैलेंस ट्रांसफ़र की जो एंट्रीज होती हैं उनके लिए भी हम अलग से किसी प्रकार की कोई सहायक बही नहीं रखते हैं, तो उनको भी हम मुख्य जनरल में ट्रांसफ़र कर देते हैं। और इसके साथ साथ हम अप्राप्य ऋण संबंधी जो प्रविष्टियाँ होती है, आ, कुछ ऐसे ऋण होते हैं जिनको हम बैड डेब्ट्स मान लेते हैं कि अब वो पैसा नहीं मिलेगा, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि वो पैसा मिल जाता है, तो उसके लिए भी हम अलग से कोई खाता नहीं बनाते, कोई सहायक बही नहीं बनाते हैं। तो ये जो एंट्रीज होती हैं वो भी हम मुख्य जनरल के अंतर्गत ट्रांसफ़र कर देते हैं। ठीक इसी तरह संपत्तियों का जो उधार क्रय विक्रय होता है, हमने देखा कि जब हम सहायक बहियों का प्रयोग करते हैं, जब हम क्रय बही या विक्रय बही बनाते हैं तो वहाँ पर हम केवल आ, माल के उधार क्रय या विक्रय का लेखा करते हैं, संपत्तियों के क्रय विक्रय का लेखा वहाँ हम नहीं करते। तो संपत्तियों के जो उधार क्रय विक्रय का लेखा है वो हम मुख्य जनरल में कर देते हैं उसके प्रविष्टि। इसके साथ ही चोरी चला गया माल, नष्ट हो गया माल, एक प्रकार की हानि है, जनरल तो हमको इसकी पोस्टिंग करनी ही है, लेकिन अलग से इसकी सहायक बही कहीं हम नहीं बनाते तो फिर हम उसको मुख्य जनरल में लिख देते हैं।
वैसे ही बिलों का अनादरण, हमने देखा कि सहायक बहियों के अंतर्गत हम प्राप्य पत्र, देय विपत्र के लिए भी बहियां बनाते हैं। इन्हीं विपत्रों का जब अनादरण हो जाता है तो उनसे संबंधित भी अगर अगर अलग खाता हम नहीं बनाते हैं तो उनको भी हम मुख्य जनरल में लिख देते हैं। तो अपने आप में अगर पूरा का पूरा मुख्य जनरल देखा जाए तो काफ़ी महत्वपूर्ण है। बहुत सारी मदें ऐसी हैं जिनके लिए हम छोटे-छोटे अलग-अलग सहायक बही नहीं बनाकर मुख्य जनरल में लिख देते हैं। तो आइए, क्या है इसकी आवश्यकताएं, क्यों हम बनाते हैं, इस पर एक नज़र डालें। तो कुल मिलाकर जो प्रविष्टियां छूट जाती हैं, बहुत बड़ा ना हो सहायक बहियों का आकार, कोई प्रविष्टि छूटे ना, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मुख्य जनरल जो है वो बनाया जाना बहुत ज़रूरी दिखाई देता है। आइए मुख्य जनरल से संबंधित कुछ क्रियात्मक प्रश्नों को हल करें।
निम्नलिखित व्यवहारों को मेसर्स राम कुमार एंड सन्स के सहायक बहियों तथा मुख्य जनरल में लिखिए। 2002 मार्च एक, प्रेरणा फर्नीचर से उधार फर्नीचर खरीदा एक हजार रुपये। तीन मार्च, सुरेश को पुरानी मशीनरी उधार बेची छह सौ पचास रुपये। सात मार्च, राजेश एंड कंपनी से उधार माल खरीदा बीस क्विंटल शक्कर दर बारह सौ बीस रुपये प्रति क्विंटल, दस बोरा चावल कुल वजन नौ क्विंटल पचहत्तर किलो दर छह सौ रुपये प्रति क्विंटल की दर से। आठ मार्च, प्रेरणा ट्रेडर्स को उधार माल बेचा दस टन घी दर चार सौ नब्बे रुपये प्रति टन, पाँच बोरे शक्कर दर बारह सौ साठ रुपये प्रति बोरा। दस मार्च, रामलाल एंड सन्स को उधार माल बेचा दो पेटी चाय प्रत्येक पेटी वजन दस किलो दर चौरासी रुपये प्रति किलो, पच्चीस दर्जन साबुन दर एक सौ पचास रुपये प्रति दर्जन, व्यापारिक बट्टा बारह दशमलव पाँच प्रतिशत। पंद्रह मार्च, राजेश एंड कंपनी को माल वापस किया एक बोरा चावल वजन पंचानवे किलो। अठारह मार्च, रामलाल एंड सन्स ने माल वापस किया चाय पाँच किलो, साबुन तीन दर्जन। बाईस मार्च, व्यापार के स्वामी ने अपने निजी उपयोग के लिए चार सौ रुपए की लागत का माल आहरित किया। छब्बीस मार्च, सौजन्य कुमार से माल उधार खरीदा ग्यारह सौ पचास रुपए। मार्च अट्ठाईस, रूपम एंड कंपनी को उधार माल बेचा तेरह सौ बीस रुपए। इकतीस मार्च, फर्नीचर पर तीन सौ रुपए का मूल्यह्रास लगाया। इकतीस मार्च, मनोज को एक माह का वेतन पाँच सौ रुपये देय होगा।
इस प्रश्न में क्योंकि हमको Mrs Ram Kumar and sons के सहायक बहियों में मुख्य जनरल करना है। अब मुख्य जनरल के अंतर्गत हमने देखा था कि बहुत सारे अलग-अलग प्रविष्टियाँ इसके अंतर्गत की जाती हैं और सबसे पहले इसके अंतर्गत हम कौन-कौन से पक्षकार, कौन-कौन से खाते प्रभावित हो रहे हैं वो देखेंगे और उसके अकॉर्डिंग हम इसमें खाता जो पुस्तकें हैं वो बनाते जाएँगे। तो इस पूरे प्रश्न में हमने देखा कि क्रय के बारे में भी बताया गया है, विक्रय भी है, क्रय वापसी भी है और विक्रय वापसी भी है। तो सबसे पहले हम एक एक करके इनकी बहियों को बनाते जाएँगे और सबसे पहले हम यहाँ बनाएँगे क्रय बही यानी क्रय पुस्तक। तो यहाँ पर इस पूरे प्रश्न में से उन पॉइंट्स को हम अलग कर लेंगे जहां जहां पर उधार क्रय किया गया है। तो यहाँ पर 1 मार्च 2002 को राजेश एंड कंपनी से खरीदा गया है। तो विवरण कॉलम में हम इसकी एंट्री करेंगे, राजेश एंड कंपनी से माल खरीदा 20 क्विंटल शक्कर दर 1220 रुपए प्रति क्विंटल की दर से, और इसकी यहाँ पर हम कैलकुलेशन करेंगे 20 इंटू बारह सौ बीस और चौबीस हजार चार सौ रुपए के अमाउंट को हम राशि के कॉलम में लिख देंगे। फिर 10 बोरा चावल वजन 9 क्विंटल, और यहाँ पर दिया गया है कि और यहाँ पर दिया गया है कि तो क्योंकि 9 क्विंटल चावल है और 1 क्विंटल जो है वो 600 रुपए का है, तो ये हो जाएगा चौवन सौ रुपए का चावल। और 75 ग्राम और हमको इसमें ऐड करना है तो एक छह सौ रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से हमने देखा कि एक, एक किलो चावल का जो मूल्य है वो छह रुपए है, तो इस हिसाब से 75 किलो चावल का मूल्य हमारा हो जाता है यहाँ पर चार सौ पचास रुपए। तो कुल मिलाकर पाँच हजार आठ सौ पचास रुपए यहाँ पर इसकी क्रय की राशि होगी। अब हम इन दोनों राशियों को टोटल कर देंगे, शक्कर और चावल की जो राशि का विवरण था, तो कुल मिलाकर तीस हजार दो सौ पचास रुपए का यहाँ पर क्रय किया गया है। और अब हम क्योंकि दस प्रतिशत व्यापारिक घटा, अब क्योंकि दस प्रतिशत व्यापारिक बट्टा घटाने बोला है तो तीस हजार दो सौ पचास का हम इसमें दस प्रतिशत व्यापारिक बट्टा यानी तीन हजार पच्चीस माइनस करेंगे, तो वास्तविक राशि जो है वो सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस रुपए आ जाएगी। उसके बाद सौजन्य कुमार को वा-, माल वापस किया गया है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे सौजन्य कुमार को वापस किया और ग्यारह सौ पचास रुपए इसकी अमाउंट है। तो डायरेक्ट क्योंकि इसमें किसी प्रकार का कोई डिस्काउंट या अन्य कोई विवरण नहीं है, तो डायरेक्ट ग्यारह सौ पचास रुपए को हम वास्तविक राशि के कॉलम में लिखेंगे और उसके बाद अट्ठाईस हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए से हम इसको यहीं पे क्लोज कर देंगे।
उसके बाद हम देख रहे हैं यहाँ पे कि विक्रय के बारे में भी बहुत सारी जानकारियाँ दी गई है। तो अब हम विक्रय पुस्तक बनाएँगे। तो विक्रय पुस्तक में हम अपने क्वेश्चन से देख लेंगे कि कौन-कौन से पॉइंट्स विक्रय से रिलेटेड हैं। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि 8 मार्च को विक्रय किया गया, 26 मार्च को विक्रय किया गया, 10 मार्च को विक्रय किया गया और 28 मार्च को विक्रय किया गया। तो 8 मार्च के विक्रय की जो राशि है वो हमने यहाँ पर हम इसकी प्रविष्टि करेंगे। प्रेरणा ट्रेडर्स को उधार माल बेचा 10 टीन घी दर चार सौ नब्बे रुपए प्रति टीन की दर से, तो ये राशि विवरण के कॉलम में इनर कॉलम में हो जाएगा चार हजार नौ सौ रुपए। पांच बोरे शक्कर दर बारह सौ साठ रुपए प्रति बोरे की दर से, तो ये हो जाएगा छह हजार तीन सौ रुपए। अब क्योंकि डिस्काउंट यहाँ पर नहीं है तो टोटल इसकी राशि को हम नेट अमाउंट कॉलम में लिख देंगे ग्यारह हजार दो सौ रुपए से। 10 मार्च को रामलाल एंड सन्स को बेचा है माल, तो यहाँ हम इसकी एंट्री करेंगे रामलाल एंड सन्स को उधार माल बेचा और फिर उसके नीचे हम उसका विवरण लिखेंगे कि क्या बेचा है। तो यहाँ हम लिखेंगे दो पेटी चाय प्रति पेटी का वजन 10 किलोग्राम, अर्थात तो यहाँ पर दो पेटी चाय प्रति पेटी का वजन 10 किलोग्राम और दर चौरासी रुपए प्रति किलोग्राम। तो यहाँ हम इसकी कैलकुलेशन कर लेंगे क्योंकि एक पेटी का वजन 10 किलो है तो दो पेटी का वजन 20 किलोग्राम हो जाएगा और एक किलो जो चाय की पत्ती है वो चौरासी रुपए प्रति किलोग्राम की है, तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि चौरासी इंटू बीस तो सोलह सौ अस्सी रुपए इसकी अमाउंट होगी, जो कि अमाउंट कॉलम में पहले हम लिखेंगे। और इसमें हम जोड़ देंगे 20 दर्जन साबुन दर एक सौ पचास रुपए प्रति दर्जन की दर से, तो 20 गुणित एक सौ पचास यानी तीन हजार सात सौ पचास रुपए हम इसमें जोड़ देंगे इनर अमाउंट का जो कॉलम है। और फिर टोटल पांच हजार चार सौ तीस रुपए हम यहाँ पर लिखेंगे। और क्योंकि इस पर व्यापारिक बट्टा घटाने बोला है 12.5 परसेंट, तो ये पांच हजार चार सौ तीस में हम बारह दशमलव पांच प्रतिशत व्यापारिक बट्टा घटा देंगे, जो कि छह सौ अठहत्तर रुपए पचहत्तर पैसा आएगा। और घटाने के बाद हम इनकी जो राशि है वो नेट अमाउंट कॉलम में लिखेंगे, तो ये हो जाएगा चार हजार सात सौ इक्यावन रुपए पच्चीस पैसा। उसके बाद 28 मार्च को रूपम एंड कंपनी को माल बेचा है, उधार माल बेचा है, तो इसकी एंट्री हम कर लेंगे रूपम एंड कंपनी को उधार माल बेचा और तेरह सौ बीस रुपए का ये माल है, तो इसमें क्योंकि किसी प्रकार का कोई डिस्काउंट नहीं है तो डायरेक्ट हम इस तेरह सौ बीस रुपए के अमाउंट को हम वास्तविक राशि या नेट अमाउंट के कॉलम में लिख देंगे। अब क्योंकि इसमें क्रय वापसी और विक्रय वापसी खाते भी प्रभावित हुए हैं, तो हम सबसे पहले क्रय वापसी खाता बनाएँगे और यहाँ पर हम देखेंगे कि किस किस डेट पे हमने क्रय वापसी की है। तो इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि 15 मार्च को क्रय वापसी हुई है, राजेश एंड कंपनी से हमने जो माल खरीदा था, अब उसमें से कुछ माल हम उसको वापस कर रहे हैं। तो यहाँ हम इसका विवरण लिखेंगे, एक बोरा चावल वज़न पंचानवे किलोग्राम दर छह सौ रुपए बोरा प्रति क्विंटल के हिसाब से। जब हमने क्रय पुस्तक बनाई थी तो वहाँ हमने देखा था कि राजेश एंड कंपनी से हमने छह सौ रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से चावल खरीदा था और हमने यहाँ पे कैलकुलेशन की थी कि छह रुपए प्रति किलो के हिसाब से ये विक्रय है। तो यहाँ पे क्योंकि एक बोरा जो है उसमें वज़न जो है वो केवल पंचानवे किलो का ही है और छह रुपए प्रति किलोग्राम के हिसाब से ये पड़ रहा था हमको तो पंचानवे गुणे छह यानी कि पाँच सौ सत्तर रुपए जो है वो इसकी अमाउंट होगी, क्योंकि वहाँ पर जब हमने क्रय किया था तो दस प्रतिशत डिस्काउंट मिला था। तो यहाँ पर हम अब जब वापस करेंगे तो उस बट्टे को घटाने के बाद ही वापस करेंगे। तो यहाँ पर हम अमाउंट कॉलम में 570 में से इसका 10 प्रतिशत यानी संतावन रुपए घटा के फिर नेट अमाउंट कॉलम में हम पाँच सौ तेरह रुपए से इसकी एंट्री करेंगे और क्लोज कर देंगे। अब क्योंकि यहाँ विक्रय वापसी खाता भी प्रभावित हो रहा है, विक्रय वापसी बही भी प्रभावित हो रही है, तो हम विक्रय वापसी बही बनाएँगे और यहाँ पे हम देख रहे हैं कि 18 मार्च को जो प्रविष्टि हुई थी उसमें माल वापस किया गया है। तो ये रामलाल एंड तो ये रामलाल एंड सन्स से आया है माल वापस जो हमने उनको विक्रय किया था। तो यहाँ पर हम लिखेंगे रामलाल एंड सन्स से माल वापस प्राप्त हुआ और विवरण हम लिखेंगे पाँच किलोग्राम चाय दर चौरासी रुपए प्रति किलोग्राम की दर से। तो ये हो जाएगा अमाउंट कॉलम में चार सौ बीस रुपए, पाँच गुणे चौरासी करेंगे तो हम। उसके बाद तीन दर्जन साबुन दर एक सौ पचास रुपए प्रति दर्जन की दर से, तो ये एक सौ पचास गुणे तीन यानी चार सौ पचास रुपए हो जाएगा और टोटल हो जाएगा ये आठ सौ सत्तर रुपए। अब इसमें से हम व्यापारिक बट्टा माइनस करेंगे 12.5, बारह दशमलव पाँच हम इसमें से आठ सौ सत्तर में से माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ आठ रुपए पचहत्तर पैसे और माइनस करने के बाद वास्तविक राशि यानी नेट अमाउंट कॉलम में अमाउंट आ जाएगी सात सौ इकसठ रुपए पच्चीस पैसे। अब क्योंकि बहियों का को हमने बना लिया, क्रय बही, विक्रय बही, क्रय वापसी बही और विक्रय वापसी बही। अब क्योंकि ये मुख्य जनरल है तो यहाँ पर हमको इन सभी व्यवहारों की पंजी प्रविष्टि भी करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले हम नंबर वाइज जिस प्रकार से व्यवहार हुए हैं इसमें उस, उसकी हम जनरल प्रविष्टि करते जाएँगे। सबसे पहले हमने फर्नीचर खरीदा था प्रेरणा से, तो यहाँ हम जनरल एंट्री करेंगे फर्नीचर खाता डेबिट प्रेरणा फर्नीचर से और एक हजार रुपए से हम इसकी एंट्री यहाँ पर करेंगे और विवरण लिखेंगे हम फर्नीचर प्रेरणा फर्नीचर से उधार खरीदा। फिर फिर दूसरी जो संपत्ति है हमारी वो है मशीन। तीन मार्च को मशीन खरीद रहे हैं हम। आ, तो यहाँ फिर दूसरी जो संपत्ति से संबंधित प्रविष्टि है हमारी वो है आ, सुरेश को जो पुरानी उधार मशीन मशीन जो है वो उधार में बेची थी तो इसकी प्रविष्टि हम मुख्य जनरल में करेंगे। आ, तो यहाँ पर हम एंट्री करेंगे सुरेश डेबिट मशीन खाता से सुरेश को पुरानी मशीन उधार बेची। तो 650 रुपए यहाँ पर दिया गया है प्रश्न में 650 रुपए से हम इसकी एंट्री करेंगे। उसके बाद मुख्य जनरल का जो पॉइंट है वो हम देख रहे हैं कि 22 मार्च को आया है। इसके बीच में जो पॉइंट्स है वो क्रय पुस्तक या विक्रय पुस्तक या क्रय वापसी या विक्रय वापसी से रिलेटेड है। आहरण संबंधित प्रविष्टि दी गई है तो यहाँ पर हमारी जनरल एंट्री हो जाएगी क्योंकि माल निकाला गया है निजी प्रयोग के लिए। तो हम यहाँ पर माल खाता से या फिर माल ना लिखकर क्रय खाता से लिखते हैं। तो यहाँ हमारी जनरल एंट्री हो जाएगी आहरण खाता डेबिट क्रय खाता से, और नरेशन हम यहाँ लिखेंगे निजी प्रयोग के लिए माल निकाला चार सौ रुपए। फिर उसके बाद हम देख रहे हैं कि मुख्य जनरल से संबंधित प्रविष्टि है थर्टी फ़र्स्ट मार्च को, क्योंकि फर्नीचर से रिलेटेड, संपत्ति से रिलेटेड एंट्री है। तो क्योंकि यहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ़ मूल्यह्रास से संबंधित एंट्री दी गई है तो केवल मूल्यह्रास की एंट्री हम यहाँ पर करेंगे। और मूल्यह्रास जो है वो एक प्रकार की हानि है, व्यय है, तो उसको हम डेबिट करते हैं। और जिसमें से जिसका मूल्य कम होता है, जिसमें से वो माइनस होता है, उसको फिर हम क्रेडिट करते हैं। तो यहाँ हमारी जनरल एंट्री हो जाएगी मूल्यह्रास खाता डेबिट, फर्नीचर खाता से, फर्नीचर पर हास लगाया तीन सौ रुपए। फिर थर्टी फ़र्स्ट मार्च को हम इसकी एंट्री करेंगे। वेतन जो है वो अदत्त है, क्योंकि प्रश्न में दिया गया है कि मनोज को एक माह का वेतन देय है, मतलब अदत्त है, अभी दिया नहीं है, तो अदत्त की हम इसकी प्रविष्टि करेंगे। वेतन खाता डेबिट अदत्त वेतन खाते से, एक माह का वेतन मनोज को देय है, ये हम इसकी नरेशन हम इसका लिखेंगे और पाँच सौ रुपए से हम इसकी प्रविष्टि करेंगे। और जो फर्नीचर एसेट से संबंधित जिस जितनी भी एंट्री मुख्य जनरल में लिखने वाली थी वो हमने यहाँ पर लिखनी है। और अब हम इसके डेबिट और क्रेडिट अमाउंट को टोटल करके दो हज़ार आठ सौ पचास रुपए से क्लोज कर देंगे।